Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. हमारे पास अवेलेबल है हाई स्कूल परीक्षा 2024 का संस्कृत विषय का पेपर। अगर आप इस क्वेश्चन पेपर को पूरा एक बार पढ़ लेते हैं, उसके सारे सॉल्यूशन सॉल्व कर लेते हैं, तो आपका जो पेपर होने वाला है उसमें आपको 75 में से 70 मार्क्स तो मिल ही जाएंगे। चलिए पेपर को देखते हैं। आप इसमें देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन है उचित विकल्पम चित्वा लिखत, मतलब कि आपको सही विकल्प का चयन करके लिखना है। तो आप इनके सभी के जो भी सही आंसर हैं उन्हें याद कर लें, उन्हें अच्छे से पढ़ें। और आप ये ध्यान रखेंगे कि जैसे इसमें रामस्य की विभक्ति आई है तो विभक्ति ही आएगी, लेकिन हो सकता है रामस्य की जगह कुछ और आ जाए। तो आप जो भी इनके पॉइंट दिख रहे हैं, जैसे कि हमको ये विभक्ति दिख रही है, यहाँ बहुवचन दिख रहे हैं, यहाँ वचन दिख रहा है, यहाँ शब्द रूप दिख रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आप विभक्ति, बहुवचन, वचन, शब्द रूप इनको अच्छे से पढ़कर जाएं। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको पढ़ेंगे। इसके बाद में आप देख सकते हैं क्या है यहाँ पर, अव्यय। अव्यय है, इसमें भी आप देखेंगे तो अव्यय ही है, मतलब कि आप अव्यय को भी पढ़ें, शब्द रूप पढ़ें, मतलब इनमें जितने भी ऑब्जेक्टिव दिख रहे हैं आपको, जिस टाइप के दिख रहे हैं उनको पढ़ें। केवल ऑप्शन चेंज हो जाएंगे, कुछ क्वेश्चन का रूप चेंज हो जाएगा, लेकिन आपके इन आपके एग्ज़ाम में इन्हीं में से रिलेटेड आएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे आप देख लें, इनमें हमको खाली स्थान आया हुआ है, तो इसमें क्या बोला है वही है, क्या बहुवचन, मध्यम पुरुष, प्रथम पुरुष, मतलब ग्रामर सेक्शन में आप इनको अच्छे से पढ़कर जाएं। उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, है ना, ये सब आप पढ़ के जाएंगे तो आपको पूरा क्वेश्चन पेपर में जो ऑब्जेक्टिव सेक्शन है वो बहुत ही इजीली कवर हो जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे शुद्ध और अशुद्ध वाक्य। ठीक है, इनमें हमको शुद्ध वाक्य के सामने जो आप सही और गलत लिखते हैं उसी तरीके से है, आम और ना लिखना है, तो इनके सामने आप आम और ना लिखना है। और इसमें जैसे कोई छह दिया हुआ है तो इसी तरीके से आपको एग्ज़ाम में आएगा वैसे ही आपको लिखना है। तो मैं लेकिन आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें संधि आया है, है ना, इसमें भी संधि है, इसमें संधि विच्छेद हो गया। ठीक है, इसमें भी आप देखेंगे तो संधि है, इसमें है समास, इसमें भी समास, यहाँ पे भी समास और ये भी समास। मतलब आप ये देख लें कि संधि और समास काय में आएगा आपका, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य में आ सकता है, ये पूरी गारंटी। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन पेपर का पैटर्न समझ के उसका पढ़ कर जाएं, आपको पेपर में पूरा बन जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद हम देखते हैं युग्म मेलनम कुरुत, मतलब कि आपको सही जोड़ी मिलाना है। तो आप सही जोड़ी का पैटर्न देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि यहाँ पर क्या बोला है, पर्यायवाची बोला है, है ना, विशेषण बोला है, विशेष्य बोला है, पर्याय और विलोम, मतलब कि विलोम और पर्यायवाची किसमें आया है, सही जोड़ी में आया है। तो ये आपका जो फाइनल पेपर होगा उसमें भी आप देखेंगे तो सेम इसी तरीके का क्वेश्चन पेपर रहेगा, पैटर्न यही रहेगा, बस शब्द जो हैं वो परिवर्तित हो जाएंगे क्योंकि सेम क्वेश्चन उठा के वो नहीं देते हैं, तो थोड़े से चेंजेस हो जाएंगे, बाकी आपको इसी तरीके का पेपर मिलेगा देखने को। ठीक है, ठीक है, तो अब देखते हैं इसके बाद है एक पदेन उत्तरम लिखत। तो एक इसमें भी देख सकते हैं, इसमें भी किस तरीके के क्वेश्चन हैं। तो आप ये देखेंगे तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ग्रामर के, कहीं कहीं कुछ क्वेश्चन आपको टेक्स्ट बुक के इस तरीके से मिल जाएंगे। तो आप इनको अच्छे से पढ़ लें, आपको इसी तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे, केवल नाम परिवर्तित हो सकता है, बाकी क्वेश्चनों का रूप यही रहेगा और इतने नंबर का ही आएगा। ठीक है, देन आप देख सकते हैं कि कुछ क्वेश्चन आए हैं, ये आपके टेक्स्ट बुक के हैं, इनको आप अच्छे से पढ़ लें। जो भी क्वेश्चन इनमें दिख रहे हैं इनको तो आपको पढ़ना ही है और इनके चैप्टर से रिलेटेड इन्हीं, इन्हीं के जैसे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। ठीक है, इसके बाद क्या बोल रहा है ग्यारहवां क्वेश्चन कि रेखांकित पदों को, जो भी पद दिख रहे हैं उनमें से हमको प्रश्न निर्माण करना है। तो आप इस तरीके का पैटर्न फॉलो करें, जो यहाँ पर आपको ये पैटर्न दिख रहा है ये वाला, इसका पैटर्न को अच्छे से समझें, इसको आप सॉल्व कर लें। ठीक है, इसको आप सॉल्व करके जाएंगे अपने एग्ज़ाम के पहले, तो जब भी एग्ज़ाम में आएगा तो आपको बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद आप देखते हैं अधोलिखितानि वाक्यानि कः कम प्रति कथयते, मतलब कौन किसे कह रहा है, इस टाइप का ये क्वेश्चन है और इसका रूप आपको पढ़ना है। तो ये आप पढ़कर जाएं, आपको पूरा बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्रश्न पत्रे समागतान, मतलब कि पेपर में जो नहीं आया है वो वाला हमको क्या करना है, एक श्लोक लिखना है। तो आप अपने टेक्स्ट बुक के कोई भी चार या पांच श्लोक याद करके चले जाएं, जो कि हमारे चैनल में अवेलेबल भी है। मैंने बहुत ही इजी श्लोक आपको बताए हैं, तो वो आप यहाँ पर लिख देंगे तो आपको दो नंबर मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद है चौदहवां क्वेश्चन, इसमें लिखा है वाक्यानाम अशुद्ध कारक संशोधनम कुरुत, मतलब कि इसमें कई अशुद्ध कारक हैं जिनमें आपको संशोधन करना है और आपको सही लिखना है। तो आप इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के पैटर्न के क्वेश्चन आप सॉल्व करके जाएं तो आपको पूरा बन जाएगा। इसी तरीके से पंद्रहवा क्वेश्चन भी है, यहाँ पर हमको पद जो है, इसमें क्या आया? श्लोक आया, तो उनका हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो आप श्लोक को अच्छे से पढ़ लें तो आपको ये भी बन जाएगा। इसके बाद है सोलवा क्वेश्चन, अधोलिखितानि वाक्यानि कथा क्रमानुसारेण योज्यते, मतलब कि हमको इन सभी की, इन सभी ये जो दिख रहे हैं आपको, इनको एक कथा के रूप में संयोजन करना है। तो आप ये भी पढ़कर जाएं, एग्जाम में आए तो आपको बन जाए। इसके बाद वाच्य परिवर्तनम कुरुत, तो हमें इनमें से जैसे एक वचन है तो उसका द्विवचन करना है। इस तरीके से हमको उनका वाच्य परिवर्तित करना है, ठीक है। तो इनको भी आप कर लें तो ये भी आपको बन जाएगा। इसके बाद लास्ट इसमें हम देखेंगे कि इसमें गद्यांश की हमको प्रश्न और उत्तर देना है, किन्हीं भी दो गद्यांश है, तो ये तो आपको बन ही जाएगा। इसके बाद है अधोलिखित पद्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखत। अब हमको इसमें पद्यांश को पढ़ करके उत्तर लिखना है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इजी आते हैं, आप अगर एक बार पढ़ लें तो आपको ये भी बन जाएंगे। इसके बाद आप देखते हैं अगला क्वेश्चन, इसमें क्या है, इनमें हमको नाट्यांश प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखत, मतलब हम ये जो नाटक दिया हुआ है इसके उत्तर हमको क्या लिखना है, संस्कृत भाषा में लिखना है। तो ये भी बहुत ही इजी है, आप इनको सॉल्व कर लें। एग्जाम के पहले आपको सेम टू सेम ऐसा ही आ सकता है और नहीं आएगा तो ये पैटर्न तो फॉलो होगा ही। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से अपठित गद्यांश के प्रश्न उत्तर देना है। इसके बाद ये, ये जो मेन सेक्शन है इसमें है कि संस्कृत भाषा या इसमें हमको आवेदन लिखना है और या तो शुभकामना पत्र लिखना है संस्कृत भाषा में। तो अगर आपने इसे तैयार नहीं किया है तो चैनल में अवेलेबल है, आप देख सकते हैं जाकर, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उनमें देख लें। और संस्कृत भाषा या महत्व अस्माकं विद्यालय, ये इन दोनों में से तो आप दोनों को याद कर लें, चार ना पढ़ें, इन दोनों को पढ़ लें तो फंस ही जाएगा और आपको बन जाएगा। इन दोनों का बेस्ट वीडियो चैनल में है, आप उसे देख लीजिए, आपको पूरा क्वेश्चन पेपर बन जाएगा। तो अगर आप इस तरीके से इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लेते हैं तो पचहत्तर में से सत्तर नंबर आपको मिल ही जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो आप जब भी पेपर देकर आएँ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको कितने नंबर मिल रहे हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरीके के एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.